वोटर हेल प्लान का निव अपडेट आ गिया है अब आप निव वोटर आईडी के लिए और लन अपलाई कर सकते हो सुगाज मैं हूँ इंजिनियर राजा और मैं आज आपको कम्पलीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ मवाइल से किस तरीके से आप निव वोटर आईडी के लिए आप और लान अपलाई करोगे चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं मेरे तो खुन में हैं आप ऐसा करने की कोशिस किजिए गा और आप चाहिए कर भी सकते हैं प्ले स्टोरी से आप वोटर हेल प्लैन डाउनलोड कर लेंगे अगर आप पहले से डाउनलोड कर नुक्रण मेरे संपर्ण मेरे स्टाथ करेंगे क्यूंकि इसका अपडेट आ गया है इसको अपाइल करेंगे आपकर सामने कुछ तरीका सेसय इसका एंटे लेज़ अगर्वेश जाता थैंगया करें इसके बाद यहां पे बास कुछ चाहरा ओपन या skip login पर click करके बीना login किये हम इसको यूज करेंगे अब मतलब form भरेंगे तो यहां form का option है यहां form बाले पर ok करेंगे यहां देख रहे हैं कि apply online new simply हमें इस पर ok करेंगे यहां new voter registration का option है simply हमें ok करेंगे अब यहां पर अपना जो है नाम डाल के ok कर देना है नाम डालने के option open होके आजागा यहां देख रहे हैं कि let's start हम इस पर ok करेंगे ok करती है यहां बोला जा रहा है कि आप first time बोटर आडी बन वा रहा है हैं तो simply yes पर click करके हम यहां पर next करेंगे यहां बोला जा रहा है कि आप Indian citizen है तो yes पर click करके simply next करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीका से यह पर जो को कि आजाता है अब यहां पर का this is看看 जोघन देट पर बट जूज करने के बाद में क्या प्रूफ देना चाहते हैं आपको डूकर में प्रूश कर लेना है धार कार्ट बार्ट साथिफिकर возмासी इंडियन पासपोड पेन कार्डैन रहा है या भीपिन साथिफिकर तो जो भी देना चाहते है इससे चूछ कर लेना है चालिए मैं यहाँ पेंच कर लेता हो हुग आपको प्लोड करने के आपको पेंच करना पड़ेंक को अपना टैपिंग कर दिया है है और जहां भी आपका प्लोड करने के लिए आपको फोटो आपको फोटो आएगा तो चलिए हम यहां से अफ फोटो पर अफ लोड कर लेते हैं आप देख रहे हैं मेरा यहां फोटो अफ लोड होचुका है simply यहां मेल फी मेले चूज कर लेंगे यहां पर अपलेक्ट है उसका नाम क्या है वो आपको नाम यहाँ पर टाइपिंग कर देना है नाम करने को यहाँ इसमें और लेडी हें हिंदी में कौन भुष्ट हो जाएगा अगर हिंदी में कौन भहत कुछ गलत हो जाता है तो गोगल उनिपट टूल से इसको सही कर सकते हैं कि देखेश में यहां पर इसको सही कर लिए इसी तरीके साफ सही एकार सकते हैं यहां सरनेम डाल देना है जो बिए लेटी है मतलब कोई आए तो आप इसको चेक मार्क करेंगे नहीं है तो सिंप्ल आपको यहां पर नेक्स कर देना है नेक्स करने के बदिए आप देख रहे हैं कि यहां पर आगी आप आगी आए इंटर रिलेटिव जो अप्योही मौता पिता जिसका भी नाम देना चाह आप मेच आप दाल देना है तो आपको रहा होस नॉम्यापट आर देना रिय्या लोकालेटी आपको रणांद आप को लुक्त अच्ञा नहीं हमारा पर डरादान मिशन घ्लान नमबर डाल देना है यहां पर देख कर लेना है इसका तब यहां पर देख रहे हैं कि आपका ऑप्सन आ चुका है यहां पर एस्टेट। कि आपको हिना कपी इस नियुक्त कर लेना स्वाइप को मतलब है इहां पर यहां पर देख रहे हैं कि आपका यहां पर पुरूफ मांग रहा है कि आप जोस्ट दिये हैं उसका पूरूफ देने के लिए ताब अर हारकारी इंडियन लासेंस हरासन कार्ड या स compromise का इनकम स्थिफिकत रिस्च कर लेना चलिए यहां पर मैं अधार कार्ड को छूज कर लेता हूं इसके पार अधार का करने के बाद सिंपली यहां अधार का कई कापको जो ही है इनकужд है इसको यह अपलोड है ओ Changing करना दिजी लोकर से भी अफ़ोड करए यहां पर द्हार का नमबर डॉयगे इसके अफ़ पाधार का डालया तो कर दीआ हुआ तो मैंने अदार काट को अफ्लोट कर दिया आप लोट करने के बाद यह आप देख रहे हैं तो यहां पर आपको डेक्लेशन देना पर लेगा कि आप इस डेट पर कब से रहे हो तब उस कलेंडर में इस डेट को चूज कर लेंगे स्क्रोल डान करके नीचे आएगा यहां पर प्लेशन देना है जो भी अप्लेकेंट का नाम है नाम डालने के बाद यहां पर आपका प्लेश आ जाता है इसका सिंपली डन करेंगे डन पर करते ही आपको अपलिकेशन समिट हो जाएगा और आपको एक रिफरेंस नंबर भी दे दिया जाएगा जिसको आप स्क्रिंसोट लेके रख सकते हो तो इसका एक स्कीन सोट रख लेज़े रिकोर्ड के लिए और इससे अपना एस्टेटस भी चेक कर सकते हैं तो कैसे चेक करेंगे इसको मैं आप पो डिटेव में बताऊंगा इसके बद आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है आपको वेट करना होगा नीव भोटरा आईडी कार्ड बनने में तीन महीने का टाइम लग जाता है तो आप रिफ्रेंस नंबर से स्टेटस ट्रैक कर सकते हैं इसको अपना एक्स्टेटस ट्रैक करने के लिए एक्सप्लोई बाड़े पर ओके करेंगे यहां देख रहे हैं कि अप्लिकेशन को ट्रैक करके देख सकते हैं ने कहिए कर से सामारे इसे आपना बया आप लपीर्प हो सब्सक्रांबर के लिए रिफीर पर देख सकते हैं इसके बाड़ एक्षप्र होगा और धीरियोह को जाएगा अगर आपको अप्लिकेशन घ्सप्रका इता है तो बाई पौस्ट अब आ चार्ण पहे आ जाता है को आजाएगा इसमें तीन महीने का टाइम लगता है अगर आपका वोटर आईडी आपके डेस्प नहीं आता है तो आप इसके डूबलीकेट के लिए भी अपलाइ कर सकते हैं या आप अपने सीसी सेंटर पर जाके भी आप इसको अगल बगल कोई सीसी सेंटर है वहाँ जाके है तो वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंज के साथ सेर करें और आपके दिल में कोई क्वेस्चन हो तो कोमेंट बॉक्स में जाके कोमेंट करके पूछ सकते हैं